A upon secant A N sin square A upon 1 minus cos A लिखना है. मतलब secant ता पन्वांसर जाहिदा और जाहिदा sin cos चाहिए ता चेंच कर लाना है. secant लिखना 1 upon cos. numerator चुई, denominator चुई. numerator जएल्सेम लिखता cos theta plus 1. A cos theta उपर चले आगया. cos theta upon cos theta कटिंगोंगी cos theta plus 1 बाच गया. जे होना आप देखे हैं आपनों चाहिदा तर डिनोमिनेटर जो 1-cos है तो आप मल्टिप्लाइ डिवाइड कर रहा है 1-cos θटा ना मल्टिप्लाइ डिवाइड क्यों जे जेनरली सुची यह नों कट के 1 बच होगा मतलब 1 नाल ही मल्टिप्लाइ किता है 1 नाल मल्टिप्लाइ कर रहनते को भी फरक नीपेंदा होंदा तहां कड के किता है cos θटा प्लस 1 1-cos θटा a a plus b a minus b एडेंटिटी लाती a square minus b square 1-cos θटा ना square sin square होंदा है over 1-cos θटा ही प्रूफ करना सी